ये पांच चीजें रोजाना खा लो, पचहत्तर की उम्र में भी पच्चीस के उम्र जैसी ताकत और स्फूर्ति आपके शरीर में आ जाएगी और आपको कभी बुढ़ापा नहीं आएगा। आप हमेशा स्वस्थ और निरोगी दिखाई देंगे। नमस्कार दोस्तों, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको पांच ऐसी चमत्कारी चीजों के सेवन की विधि के बारे में बताएंगे और यदि आप इन पांच चीजों का सेवन हर रोज करते हैं हमारे द्वारा बताई गई विधि से, तब आपको कभी बुढ़ापा नहीं आएगा। दोस्तों आपके चेहरे पर चमक रहेगी, आपके चेहरे पर कभी झुर्रियां नहीं पड़ेंगी, आपके चेहरे पर नया ग्लो आ जाएगा। दोस्तों हर तरह की बीमारी से आप बचे रहेंगे क्योंकि ये पांचों चीजें अपने आप में ही एक महा औषधि की तरह काम करती हैं जो आपके शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति को बहुत अधिक बढ़ा देती हैं और आपके शरीर में कैल्शियम की कमी को भी पूरा करती हैं। और दोस्तों यदि आपके शरीर में कैल्शियम की कमी नहीं होगी तब आपको कभी भी हड्डियों का दर्द, जोड़ों का दर्द, घुटने, हाथ, कंधे, कलाई के दर्द का सामना नहीं करना पड़ेगा। और दोस्तों ये नुस्खा ताकत का भी खजाना है। ये नुस्खा आपके शरीर के अंदर सांड जैसी ताकत भर देगा जिससे आपके पूरे शरीर की कमजोरी बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी और आपको दोस्तों आलस नहीं आएगा। आप हमेशा अपने आप को एनर्जेटिक फील करेंगे। इतना जबरदस्त है ये नुस्खा। और दोस्तों आपकी उम्र के बढ़ने की प्रक्रिया इस नुस्खे से रुक जाती है क्योंकि इससे आपके चेहरे पर झुर्रियां नहीं पड़ती, आपके चेहरे पर उल्टा ग्लो आ जाता है। और आपने करना क्या है, सिर्फ पांच चीजों को लेना है और इनका सेवन करना है। और दोस्तों ये पांच चीजें भी आपको अपने नजदीकी पंसारी की शॉप से या किसी भी करियाना स्टोर से आसानी से मिल जाएंगी और इनका किसी भी तरह का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है क्योंकि ये पांचों चीजें ही बिल्कुल नेचुरल हैं और इनमें अपने आप में ही एक एक में बहुत सारे चमत्कारी गुण हैं। दोस्तों जब इनमें एक एक में बहुत सारे चमत्कारी गुण हैं और जब ये पांचों मिल जाएंगे तब आप समझ सकते हैं इनकी अहमियत को। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कि ये पांच चीजें हैं क्या और इनका सेवन आपने करना कैसे है। दोस्तों इसमें जो सबसे पहली चीज है वो है दोस्तों किशमिश। और दोस्तों किशमिश के फायदों के बारे में तो आप जानते ही होंगे। दोस्तों किशमिश खून बनाने की मशीन है और आपके शरीर में खून की कमी को पूरा करने के साथ साथ खून को साफ करने का काम भी करती है, आपको मोटापे से बचाती है, कैल्शियम का खजाना है, आपको हड्डियों के दर्द, जोड़ों के दर्द, कंधे, कमर, हाथ के दर्द से हमेशा बचा कर रखती है और हमेशा आपको स्फूर्तिवान बनाए रखती है। किशमिश बहुत अधिक चमत्कारी है। तो आइए जानते हैं कि इसका सेवन आपने करना कैसे है। दोस्तों आपने क्या करना है कि रात में आठ से दस किशमिश लेकर एक गिलास पानी में भिगोनी है और सुबह बासी मुंह आपने उस पानी को भी पी लेना है और इस किशमिश को भी चबा चबा कर खा लेना है। अब जानते हैं दूसरी चीज के बारे में। दोस्तों जो इसमें दूसरी चीज है वो है दोस्तों कलौंजी। और दोस्तों कलौंजी के फायदों के बारे में कौन नहीं जानता। हमारे शरीर की हर बीमारी का इलाज है कलौंजी के पास। दोस्तों, आप किसी भी बीमारी का नाम ले सकते हैं और उसके इलाज के लिए आप कलौंजी का प्रयोग कर सकते हैं। कलौंजी बहुत अधिक चमत्कारी है और दोस्तों ये बड़ी ही आसानी से आपको मिल भी जाते हैं। आपके आसपास या आपके घर में भी कलौंजी जरूर होगी, क्योंकि कलौंजी का प्रयोग मसाले के रूप में किया जाता है और ये बहुत अधिक चमत्कारी है। और दोस्तों कलौंजी के बारे में एक कहावत बहुत अधिक फेमस है कि मौत को छोड़कर शरीर की हर बीमारी का इलाज है इस कलौंजी के पास। तो आइए जानते हैं कि आपने कलौंजी का सेवन करना कैसे है। दोस्तों आपने क्या करना है, एक चम्मच कलौंजी को आप रात को सोते समय पानी में भिगो दें और सुबह खाली पेट बासी मुंह इस कलौंजी के पानी को भी पी लें और इस कलौंजी का भी चबा चबा कर सेवन कर लें। और दोस्तों किशमिश के बारे में आपको बता दूं मैं, यदि आपको डायबिटीज की समस्या है तब आपको किशमिश का प्रयोग नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों ये दो चीजें हो गई। तीसरी जो चीज है वो है दोस्तों मखाने। और दोस्तों मखाने के फायदों के बारे में कौन नहीं जानता। वैसे भी मखानों की खीर का एक अलग ही लाजवाब टेस्ट है और जिसके स्वाद को हम कभी भूल नहीं सकते। दोस्तों मखाने पेट से लेकर दिल तक, डायबिटीज तक हर बीमारी का इलाज करने में बहुत अधिक फेमस है और बहुत सारी बीमारियों का इलाज भी करते हैं। हमारे मोटापे को कम करने का काम करते हैं, कैल्शियम का खजाना है, हमारे शरीर को पूरा दिन एक्टिव फील कराते हैं, हम हमेशा स्फूर्तिवान बने रहते हैं मखानों का सेवन करके। मखाने हमारे शरीर में ब्लड ग्लूकोज के लेवल को कंट्रोल करने का काम भी करते हैं, जिससे हम बहुत तरह की बीमारियों से बचे रहते हैं। अब जानते हैं कि आपने मखानों का सेवन करना कैसे है। दोस्तों आपने दिन में किसी भी समय एक मुट्ठी मखाने लेकर उनको चबा चबा कर खाना है, यानी आपने हर दिन इनका सेवन जरूर करना है। अगली जो इसमें चीज है वो है दोस्तों सूखा नारियल। दोस्तों सूखा नारियल बहुत अधिक चमत्कारी है। दोस्तों ये कैल्शियम का खजाना है, हमारे मोटापे को कंट्रोल करने के काम आता है और इसका टेस्ट भी बहुत अधिक लाजवाब है। अब बात आती है इसको खाने की, तो दोस्तों आप इसका पाउडर बनाकर किसी भी आप स्वीट डिश खा रहे हैं उसके ऊपर छिड़क कर खा सकते हैं इसको। आपने हर रोज एक चम्मच की मात्रा में इसका सेवन करना है। और जो आखिरी चीज है वो है दोस्तों अलसी। दोस्तों अलसी बहुत अधिक चमत्कारी है और दोस्तों अलसी के बारे में एक बात कही जाती है कि जो लोग भी वेजिटेरियन हैं उनको अलसी का सेवन जरूर करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों अलसी से उनको वो सभी चीजें मिल जाएंगी जिनके उनके शरीर को जरूरत है। तो आपको अलसी का सेवन हर रोज करना चाहिए। और अलसी के सेवन की सबसे बेस्ट विधि है इसको रात भर पानी में भिगोकर और सुबह खाली पेट इसके पानी को पीना और इन अलसी के बीजों को भी चबा चबा कर खा लेना। लेकिन आपने इसका सेवन एक चम्मच की मात्रा में ही करना है। एक चम्मच से अधिक अलसी का सेवन आपको नहीं करना चाहिए, चाहे आप किसी भी बीमारी में। एक तो ये गर्म है और ऊपर से यदि आप किसी भी चीज का अति सेवन करते हैं तो इससे आपके शरीर को बहुत अधिक नुकसान होता है। इसलिए आपको अलसी का सेवन भी सिर्फ एक चम्मच की मात्रा में हर रोज करना है। और दोस्तों आपने क्या करना है, इन पांचों चीजों का सेवन आप हर रोज कर सकते हैं या फिर एक वीक में इनमें से एक चीज लें, अगले वीक में दूसरे लें, आप इस तरीके से भी सेवन कर सकते हैं या आप हर रोज भी इनका सेवन कर सकते हैं। लेकिन आपने इनका सेवन सीमित मात्रा में ही करना है, अधिक मात्रा में नहीं, क्योंकि अधिक मात्रा में किसी भी चीज का सेवन किया हुआ नुकसान पहुंचाता है। तो दोस्तों आप इन चीजों का सेवन कीजिए और अपने शरीर को हमेशा ताकतवर बनाकर रखिए, हमेशा एनर्जेटिक फील कीजिए और कभी बुढ़ापा अपने शरीर पर नहीं आने दीजिए। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।